पैंसोल्स कैसे हैं आप सब वैसे तो मैं जानती हूँ आप सब अभी जो फेस कर रहे हैं चीजे वो आप लोगों को खुद को समझनी आ रही है कि ये चीजे हो क्या रही है और जो टावर मोमिट आया है आपकी लाइब में और साथ में आपके डियम के लाइब में बोट इस चीज से सफर कर रहे हैं बहुत बुरी सिस्टवेशन है मैं इस चीज को फेल कर रही हूँ नैट से हो गया है मैं बहुत ज़ादा एमोशनल हो रही हूँ मैं समझने की कोशिस की ये चीज हो क्या रही है अचानक से ये जो एनर्जी चेंज हुई है ये क्यूं हो रही है तो फिर मुझे समझाया कि बहुत सारी डियफ और डियम के एनर्जी पिक किया है मैंने जो इस चीज से सफर कर रही है बहुत बड़ एक टावर मोमेंट आया है आप लोगों की लाइब में कर रहा है अगर डियफ और डियम दोनों कॉंटेक्ट में है तो वहाँ पर डियम की शादी की बात हो रही है कहीं पर उनके घर वाले उनको इमोशनली कुछ न कुछ करके उनको ब्लैक मेल कर रहे हैं कि तुम ऐसा करो वैसा करो मिस उनके अंदर जो भी चीज़े हैं डियफ के अंदर उनको पता नहीं था डियफ को कि ये चीज़ मेरे अंदर है तो वही चीज़ उनके सामने लाई जा रही है उन पर आटैक्स हो रहे है आखिर कब तक ही चलेगा आप लोगों का कोशन होता है न क्यों इतना पेन है जन्य में हर दिन कुछ न कुछ होते रहता है दो दिन ठीक रहो फिर तीसरे दिन कुछ अटैक्स होगिए कोई ट्रिगर कर रहा है कोई भी बलैकमेल कर रहा है आखिर क्यों हो ये सब कुछ तो मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ देखिए जब तक आप लोग किसी से भी attachment रखोगे किसी से भी कोई उमीद रखोगे तो ये चीज़े आप लोगों के सामने आहेगी ही क्योंकि आप लोग एक souls हो और souls कोई भी attachment हो गई कोई भी उमीद इन सारी चीज़ों पे जो 3D की चीज़े होती है उस पे depend नहीं रहती है souls तो इसलिए आप लोगों के सामने ये चीज़े हो रही है बहुत बहुत परजिंग हो रही है आप लोगों की मैं एनरजी पी कर रही हूँ काफी डिया बहुत रो रही है रोई अगर कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है भी तो बस एक चीज़ मैं कहना चाहती हूँ बस positive रहो इस समय जो भी आप face कर रहे हो अपनी life में सबकी situation अलग हो सकती है DM से लडाई हो सकता है DM समझ नहीं पा रहे है आप यह मैं सोचो कि आपकी life में सब कुछ हो रहा है DM भी बहुत ज़्यदा परिशान है वो रात बर सोनी बा रहे है जिस तरीके से आप लोगों को रात नहीं नहीं आ रही है same DM भी उस चीज़ को face कर रहे है बट वो किस से बोले उस चीज़ को आप तो आपकी जो soul family है आप उससे बता सकते है share कर सकते है बट DM किस से share करे फिर भी यहाँ पे एक बहुत positive energy DM आपकी तरह भेज रहे है कि जो चीज़े अभी हो रही है वो कुछ पल के लिए है आपने Mr. India का बहुत प्यारा सा song है आपने सुना ही होगा आज गम है तो कल है खुशी same energy DM आपको भेज रहे है कि जो चीज़े अभी आपके साथ हो रही है वो थोड़े पल के लिए है उसके बाद एक नया सवेरा होगा जब भी एक नया सवेरा होता है उसके पहले अंधेरा होता ही है same चीज़े आपके साथ हो रही है एक new beginning जब होगी तो उसके पहले जो भी आपके अंदर जो भी hidden जो भी surprise जो भी चीज़े हैं वो सब कुछ आपके दबे वे हैं आपको खुद को पता नहीं था कि ये चीज़े मेरे अंदर अभी भी है जहां पे आप कब तक कब तक आप डरोगे कब तक किसी पे डिपेंड रहोगे कि खुद को खुष रखने के लिए क्यूं सेल्फ लब नहीं हो रही है क्यूं ये सोच रहे हो कि डियम के शादी कहीं और हो जाएगी परहाई करना है जॉब करना है क्यूं अपने घर पे लोग नहीं बोल पा रहे हूँ इसी पज़े से ये सारी चीज आप लोगों के साथ हो रही है पर इसमें भी घबरानी की बात नहीं है अगर ये निगिटिविटी का अटेक है तो ये निगिटिविटी का अटेक भी उसी जगה पे होगा जहां पे उस चीज़ को आपको रिलीज कराना है बट कई डियाफ बहुत ज़दा परिशान हो रही है बहुत रो रही है उनको बाडी में कहीं न कहीं पेन हो रहा है ड्रीम्स में भी बहुत गंदे गंदे ड्रीम्स आ रहे है जहां पे सुबा उटने के बाद आप वो बहुत ज़्यादा low feel कर रही है उस चीज़ को overthinking करकर करके और ज़्यादा negative हो रही है तो please डियाफ ऐसा मत करिए आप इस वक्त जो भी चीज़ आपके सामने आ रही है बस आपको release करना है मैं जानती हूँ असान नहीं होती ये सारी चीज़े बट अगर आप कोसिस करोगे तो आप इस चीज़ को इस वक्त को भी पार कर जाओगे फिर आप खुद देखोगे जो नया समय आने वाला है वो कितना प्यारा है आपके लिए reunion होगा बहुत सारी डियफ का बहुत सारी growth होगी बहुत कुछ abundance सब कुछ आपको मिलने वाला है बट उसके पहले ये सब कराया जा रहा है कि आपकी जो souls है जो आपकी souls की fragrance है हर जगे फैली हुई है कहां किस किस moment में आप अपनी souls के fragrance को छोड़ के आए हो प्लीज उसको लीजे और जिस भी तरीके से जो चीज़े आ रही है उसको बैट के सोचिए कि हां ये चीज़े मेरे अंदर है मुझे उसको release करना है अगर DM कुछ ऐसी चीज़े कर रहे हैं तो उसको DM पे नहीं खुद पर देखिए कि कहीं न कहीं ये चीज़े मैं खुद पर करती हूँ या फिर मैं दूसरों के साथ करती हूँ ये टैम बहुत ज़दा important है खुद पर focus करने की किसी से भी attachment नहीं रखना है आपको even अपनी family कोई भी हो हम यहाँ अपना काम करने आए हैं बस इससे ज़दा कुछ नहीं जो आपकी जिम्मेदारिया है आप एक बेटी हो एक बहु हो अपनी जिम्मेदारी को पूरी करिए बस इससे ज़दा आपको कुछ भी attachment नहीं रखनी है कि वो आप लोगों को emotionally blackmail कर रहे हैं और आप होते जा रहे हो बिलकुल भी नहीं होना है वनना ये जो वक्त चल रहा है वो और खराब हो सकता है बहुत सारी डियाफ इस जर्नी को जूट समझ रही है और वो सोच रही है जिससे मैं डिल कर रही है वो मेरा ट्यूइन है ही नहीं या जो मैं इना वक कर रही हूं उससे कुछ फाइदा होगा ही नहीं वो नहीं आएगा तो प्लीज डियाफ ऐसा मत सोचिए आप लोगों को पॉजिटिव रहना है अगर आप लोग इस वक्त नियेटिव होगे तो वही चीज को आप मैनिफेस्ट करोगे तो यह आज की चैनलिंग बहुत ज़्यादा पेनिफूल है डियाफ दोनों की लाइप में चीज़े उथल पुदल हो रही है बट कहीं न कहीं डियाफ बहुत पॉजिटिव एनरजिस भेज रहे हैं अपनी डियाफ की लाइप में डियाफ को भेज रहे हैं कि जो चीज़ अभी हो रही है वो कुछ पल के लिए है फिर नया सवेरा आएगा ही आएगा तो अपना ख्याल रखिए बहुत सारा पानी पीजे और जितना हो सके नेचर में जाए ग्राउंडिंग करिए और ज़्यादा किछी से बात मत करिए तो चलिए मैं अब मिलते हूँ नेस्ट वीडियो में थैंक यू सो मच